अस्सलाम वालेकुम। अच्छा टॉपिक का नाम है courtship behaviour in reptiles. तो reptiles जो से जिसमें मेल और फीमेल कैसे अट्रैक्ट करते हैं फॉर मेटिंग के लिए, ये आज हमने देखना। बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। देखिए बेटा, मेटिंग बिहेवियर या रिप्रोडक्टिव बिहेवियर जो कि हम एक ही ज़मरे में लेके जाते हैं courtship behaviour. मेल एक्टिविटी जो कि फ़ीमेल के लिए वो करता है ताकि वो रिप्रोडक्टिव बिहेवियर जो शो करता है वो कौन कौन सा, ताकि वो मेल फीमेल को अपनी तरफ लेकर आ सके फॉर मेटिंग के लिए। जैसे मेल डिस्प्ले करते हैं, कुछ reptiles हेड बॉबिंग करते हैं। हेड बॉबिंग का मतलब क्या है, अपने सर को ऊपर नीचे करते हैं कि वो रिप्रोडक्शन करना चाहता है। या टेक्टाइल स्टिमुलस, वो टक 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 करता है, टेक्टाइल अपनी बॉडी पार्ट को ज़मीन के ऊपर मारता है या किसी चीज़ को मारता है ताकि वो शो कर सके कि वो रिप्रोडक्शन करना चाहता है। टेल मूवमेंट, कुछ टेल को हिलाते हैं फॉर रिप्रोडक्शन के लिए। यूज़ फेरोमोन्स, फेरोमोन्स केमिकल को यूज़ करते हैं रिप्रोडक्शन को शो करने के लिए। या वोकलाइजेशन, वो आवाज़ पैदा करते हैं ताकि वो अट्रैक्ट हो सके उसकी तरफ फॉर मेटिंग के लिए। तो vocalization, use pheromone, tail movement, tactile stimulus और हेड बॉबिंग वगैरह ये करते हैं। कुछ ऐसे reptiles होते हैं जो कि पेरेंटल केयर करते हैं, मतलब कुछ ऐसे reptiles हैं जो कि एग देने देते हैं on open area, open area में दे देते हैं या अंडर डेब्रीज या किसी चीज़ के अंदर छुपा कर देते हैं या अंडों को छुपा देते हैं, किसी नुक्कड़ में देते हैं। तो ये पेरेंटल केयर कुछ करते हैं, कुछ नहीं करते हैं। इससे मैंने बताया कि कुछ reptiles जो है वो पेरेंटल केयर करते हैं और कुछ नहीं करते। एक एग्जाम्पल है एलिगेटर की, मिस इस इपिनसिस, मिस इस इपिनसिस ये नाम है सर, ठीक है। ये जो इसके ऑफस्प्रिंग है, इसका जो सेक्स है मेल या फीमेल, ये बेस करता है टेम्परेचर के ऊपर। मतलब कि इसका जो जेंडर है वो बेस करता है टेम्परेचर के ऊपर। अगर इसकी एग की डेवलपमेंट हो रही है 31.5 सेंटीग्रेड तो फीमेल पैदा होगी। अगर उस एग की डेवलपमेंट हो रही है थर्टी थर्टी टू सेंटीग्रेड पर तो हर्माफ्रोडाइट, जिसमें मेल भी होगा फीमेल दोनों होंगे, एक ही जेंडर में दोनों चीज़ें, हर्माफ्रोडाइट होगा वो 32 सेंटीग्रेड। और अगर 32.5 से लेकर 33 सेंटीग्रेड है तो मेल पैदा होगा। मतलब कि इसका जो जेंडर है वो डिसाइड करता है टेम्परेचर। तो इसका फीमेल का पैदा होना या मेल का पैदा होना या हर्माफ्रोडाइट का पैदा होना, ये बेसिकली बेस करता है एनवायरमेंटल टेम्परेचर के ऊपर। और वो एग्जांपल मैंने बता दी एलिगेटर मिस इसी पेनिसिस, ठीक है। तो ये मिस इसी पेनिसिस जो एलिगेटर है ये इसका टेम्परेचर के ऊपर बेस करता है, इसका जेंडर वगैरह। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।